दोस्तों बनकता बजार सुभास चोक गुपता जी के मकान से अब हम अपने घर के तरफ चलेंगे जो डॉकुमेंट्स हमको लेने थे हम रिसीव कर लिए हैं देखेंगे तो इसको रिसीव करके हम अपने घर के तरफ चल रहे हैं और रास्ते में कुछ मज़ेजार चीजे जरूर दिखाऊंगा देखिए आज भी गाव में गाए अधिकतर जगों पर देखने को मिल जाएंगे दोस्तों हम अपने डॉकुमेंट्स को रिसीव करके आगे की तरफ हम चल रहे हैं अपने घर तक जाएंगे यह रोड की स्थिति देखिये बहुत ही डवलब चौ रहा है फिर भी यहां पे रोड की स्थिती बहुत ही बेहत खराब बनी हुई है और इधर कोई घ्यान देने वाला भी नहीं है यह सुबाश चो रहा अब यह सुबाश चो रहे का वीडियो आप लोग देख रहे हैं कि वारी सुने के बाद बादल और लिखाई देते हैं तो मौ섬 कैसा सुहाना सुहाना हो जाता है आप आप लोग देख सकते हैं चारों तरफ हर्याली साथीजी साथ हलके हलके बादल और दूब के साथ ऐसा द्रिस्य बहुत ही सुन्दर लगता है और किसी को भी देखने में भी अच्छा लगता है यह अब हम विचला चवराहे पे पहुँचने वाले हैं बनक्टा बजार के तो राके स्वीट हाउस बनक्टा बजार बनक्टा बजार में अभी यह नई नई दुकाने खुली हैं और यह चवराहा भी लगतार प्रगती कर रहा है और नए रूप में आगे की तरफ बढ़ता चला जा रहा है दोस्तों अभी हम बिचले बनक्टा के बिचले चवराहे पहुँच चुके हैं यह बिचला चवराह बनक्टा का अभी बिल्कूली सुबह का समय है तो यहां पर चौल पहल कम है लेकिन साम को चार से पांस बहुत सी जादे भीड हो जाती है यहां पर अरविंद आटो इस्ट्वेर पार्ट्स कसम से दोस्तों यह कारे करने में बहुत ही मजा आ रहा है हमको और जितने भी महान लोग हैं सबके मुख से यही सब्द सुनने को मिला है मोटिवेशन के तौर पे जिस कारे को करते हुए ठकान नहों कारे वही करना चाहिए और उसमें अपने सर्वस्व देने के लिए तयार हो रहना चाहिए यह बनक्टा का प्राइमरी और मीडिल स्कूल प्राइमरी और मीडिल स्कूल प्राइमरी और मीडिल स्कूल आपिएक कर दान के रहे दोरोंगDe